भारतिय सेना को नागा लेंड के मौन जिले के तीजित क्षेत्र में तीरू गाउं के पास उग्रवादियों की आवाजाही की सुचना मिली थी। इसके आधार पर सेना के 21 पेरा कमांडो के एक दस्ते ने दिनांग 4 बार 2021 की साम को संदीक दिक शित्र में एंबूस लगाया था। अम्बूस के दोरान एक वहन अम्बूस के स्थान के समिप पहुचा उसे रूखने का इसारा और प्रयास किया गया। रूखने की बजाए वहन दोरा उस जगह से तेजी से निकलने का प्रयास किया गया। जिसके उपरांत इस आसंका पर की वहन में संदिक विद्रोही जा रहे थे। वहन पर गोली चलाई गई जिससे वहन में सवार 8 व्यक्तियों में से 6 व्यक्तियों की मृत्ति हुई बाद में ये गलत पहचान का मामला पाया गया। जो दो लोग गायल हुए थे उन्हें सेना द्वारा ही इलाज हेतु नदी की स्वास्त केंद्र में ले जाया गया। यह समाचार प्राप्त होने के बाद स्थानिक गामिनों ने सेना की टुकडी को घेर लिया, दो वाहनों को जला दिया और उन पर हमला किया। इसके परिणाम सरुप सुरुक्सा बलके एक जवान की मृत्ति हो गई तथा कई अन्य जवान गायल हो गए। अपनी सुरक्षा में तथा भीड को तितर बितर करने के लिए सुरक्षा बलो को गोली चलानी पड़ी जिससे साथ और नागरीकों की मृत्ति हो गई तथा कुछ अन्यगायल हो गई स्थानिय प्रसाशन और पूलिस ने स्थिती को सामान्य करने के प्रयास किये हैं अभी स्थिती तनावपुन लेकिन नियंत्रण में बनी उलिए पूलिस महा निर्देशक नागालेंड और आयुक नागालेंड ने दिनाग 5 बार 21 को गटना स्थर का दोरा किया ताजित पूलिस स्थाने में गटना के बारे में प्राथमी की दर्ज की गई है और मामले की गंभीरता को ध्यान में रखते हुए इस मामले को राज्य अपराज पूलिस टेशन को जांच के लिए स्वांप दिया गया है इस संदर में एक विशेज जांच टीम SIT का गठन किया गया है जिसे एक माह के अंदर जांच पूरी करने के निर्देश दिये गए हैं उपरोत गठना के पस्चात दिनांग 5-12-21 की साम में लगबग 200 लोगों की उद्वेलित भीड ने मोन सहर में असम राइफल की कंपनी ओपरेटिंग बेस पर तोडफोर की भीड ने COB के मकान में आग लगाई जिसके उपरां असम राइफल की टुकडी को भीड को तितर बितर करने के लिए गोली चलानी पड़ी इसके कारण एक और नागरिक की मृत्यू हो गई और एक अन्य गायल हो गया प्रभाविक शित्र में किसी और अप्रिय गटना को रोकने के लिए अत्रिक तुबलों की त उखद मृत्यू के घटना क्रम पर अत्यादीत दूख सेना द्वारा व्यक्त किया गया है सेना द्वारा इन दुरुभाग्यपूर्ण मृत्यू के कारण कारणों की जहांच उच्चतम स्तरपर की जा रही है और कानून के अनुसार सम्मूचित कारेवाही की जाएगी घट इसना की सुचना मिलने पर मैंने ततकाल नागलेंड के घवनर और मुख्यमंत्री जी से संपर किया ग्रू मंत्राले द्वारा भी नागलेंड के मुख्य सचीव और पुलिस महादिर्देशक से संपर किया गया कल पुरे दिन स्थीति को मॉनिटर किया गया ग्रू मंत्राले द्वारा तुरंत पुर्वत्तर के प्रभारी अपर सचीव को कोही मा बेजा गया जहां उन्होंने आज सुबह नागलेंड राजे सरकार के मुख्य सचीव एवं अन्य वरिष्ट अधिकारियों और अर्द सैनिक बलों के वरिष्ट अधिकारियों के साथ बैठक की स्थीति का विष्टार पूर्ण समिक्सा की है ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि सिग्र सामान्य स्थिति बहाल हो यह नीने लिया गया है कि सभी एजंचियों को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि विद्रियों के खिलाप अभ्यान चलाते समय भविश्य में ऐसी कोई पर शुक्समता से नजर रख रही है और शेत्र में सांती और सौहाद सुनिश्चित करने के लिए आवस्चता अनुसार जरी जरूरी उपाई भी किये जा रहे हैं राज्य पदाद प्राधिकारियों ने एत्याद के तोर पर प्रभावित इलाकों में निसेदाग्या लाग इतना अब्यक्त करती है आई टर नमबर सेंटेन नो मैने सबको प्रयात्त मोगा दिया कोई रिकोर्ट मेने आएगा आइटर नमबर सेवन राष्टी है ओश्या शिक्षा अनुसंदान संचोदम विदेग दो जारे के माने मंत्री जी मानने एद्धक्ष मोगाई आई आई